Hello friend, welcome to Gyaan plus. UP triple S C से बड़ी खबर। लो जी, अब इंतज़ार आपका खत्म हो चुका है। ITI instructor short listing notification जारी हो चुकी है। काफ़ी दिनों का इंतज़ार आपका ख़त्म हुआ और आईटीआई इंस्ट्रक्टर वाले अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी खबर है कि उनकी शॉर्ट लिस्टिंग पेड 2022 से पूरी हो चुकी है, उसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। परीक्षा के लिए तैयार रहें, ये भी आप नोट करके रख लें, आपका एग्ज़ाम कभी भी कराया जा सकता है। और नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उसमें किस प्रकार से क्या जो मुख्य बातें कही गई हैं उन सभी बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को डिटेल से देखते हैं। नए साल का नया तोहफा उन अभ्यर्थियों के लिए जो आईटीआई इंस्ट्रक्टर से संबंधित है। आज की तारीख में आप यहाँ पे देख पाएंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से 6 जनवरी 2024 में आवश्यक सूचना यहाँ पे विज्ञापन जो है नोटिफिकेशन कर सकते हैं, इसे जारी किया गया है। विज्ञापन संख्या दो, परीक्षा 2022 अनुदेशक मुख्य परीक्षा के अंतर्गत निदेशक प्रशिक्षण एवं सेवा आयोजन उत्तर प्रदेश लखनऊ के नियंत्रणाधीन उनसठ व्यवसायों के अनुदेशक के कुल रिक्त 2504 पदों पर चयन है। तो यहाँ पे देख पाएंगे अट्ठारह एक दो हज़ार बाईस से अठारह दो दो हज़ार बाईस तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। जो भी इसमें उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा विज्ञापित प्रकाशित उनसठ व्यवसायों के कुल 2504 रिक्त पदों के संशोधन परिवर्तन करते हुए बयालीस व्यवसायों के कुल चौबीस सौ छः पदों पर चयन हेतु संशोधित अधियाचन उपलब्ध कराया गया। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे दिनांक तीन दो दो हज़ार तेईस द्वारा प्रश्नगत विज्ञापन में यथावत रखे गए बयालीस व्यवसायों से संबंधित अभ्यर्थियों से आवेदित पद के सापेक्ष अपने शैक्षिक एवं अन्य अर्हता संबंधी प्रमाण पत्र अट्ठाईस दो दो हज़ार तेईस तक अपलोड करने हेतु सूचना प्रकाशित की गई थी। तो विज्ञप्ति दिनांक तीन दो दो हज़ार तेईस के क्रम में प्रश्नगत विज्ञापन के सापेक्ष ऑनलाइन आवेदन अंतिम रूप से सबमिट करने वाले अभ्यर्थियों द्वारा अपलोड किए गए शैक्षिक एवं अन्य अर्हता संबंधी प्रमाण पत्रों का परीक्षण विभागीय विशेषज्ञ टीमों द्वारा किया गया है। तो उल्लेखनीय है कि व्यावसायिक शिक्षा यहाँ पे किस प्रकार से यहाँ पे बताया जा रहा है और पूरी की पूरी जो अपडेट है इसमें यहाँ पे देख पाएंगे आप, आयोग द्वारा विभागीय विशेषज्ञों की टीमों द्वारा किए गए प्रपत्रों अभिलेखों के परीक्षण एवं उत्तर प्रदेश शासन के शासनादेश दिनांक तीस बारह दो हज़ार तेईस में प्रदान की गई एक बार की छूट जो शिथिलता है वन टाइम रिलैक्सेशन के रूप क्रम में औपबंधिक रूप से अर्ह पाए गए तैंतीस सौ चार अभ्यर्थियों को उनकी पंजीकरण संख्या के सम्मुख अंकित ट्रेड व्यवसाय के सापेक्ष विचारित किए जाने तथा प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत आयोजित की जाने वाली लिखित परीक्षा में औपबंधिक रूप से प्रतिभाग करने की अनुमति प्रदान करता है। तो मोटा मोटा आप यहाँ पे देख पाएंगे कि यहाँ पे कुल तैंतीस सौ चार अभ्यर्थियों की सूची यहाँ पे बनाई गई है, जिन्हें जो यहाँ पे अर्ह पाए गए हैं। आप यहाँ मुख्य परीक्षा की कैटेगरी में आप यहाँ पे देख पाएंगे। और आयोग के यहाँ पे नीचे दिया गया है कि आयोग की विज्ञप्ति दिनांक तीन दो दो हज़ार तेईस के क्रम में शैक्षिक एवं अर्हता संबंधी प्रमाण पत्र अपलोड करने वाले अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि यदि किसी अभ्यर्थियों को सूची अथवा उसमें दिए गए विवरण पर आपत्ति है तो आप पंद्रह जनवरी तक आप वहाँ पे अपना जो कार्यालय में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। जो भी आपका छूटा हुआ है, आपको समय दिया गया है पंद्रह जनवरी तक यहाँ पे प्रदान समय आपको दिया गया है। तो यहाँ पे आपका जो है, जो लिस्ट है वो जारी कर दी गई है। यहाँ पे आपका पंजीकरण संख्या है, उसके सामने ट्रेड व्यवसाय लिखा गया है। दो सौ बयासी पेजों का यहाँ पे पीडीएफ डाउन दिया गया है। आप उत्तर प्रदेश संघ सेवा चयन आयोग के ऑफिशियल वेबसाइट से जाके पीडीएफ को डाउनलोड करके पूरी की पूरी यहाँ पे लिस्ट आप देख सकते हैं। और बाकी उन अभ्यर्थियों के लिए जो जिनका यहाँ पे योग्यता कट ऑफ जारी कर दिया गया और पेट 2022 से शॉर्ट लिस्टिंग हो गई है, तो उनका एग्ज़ाम आगामी समय में होने वाला है। इससे संबंधित कोई नई अपडेट आएगी तो हम आपके सामने अपडेटेड वीडियो लाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में अब इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।